जब हमको बहुत तेज़ से भूख लगती है और झटपट हमें खाना खाना होता है तो हमें सबसे पहले मैगी की याद आती है, जो कि बहुत जल्दी भर फट से बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और पेट भी भर जाता है। आज हम आपको बिल्कुल नए तरीके से मैगी बनाना बताएँगे, बिना तेल की मैगी आप कैसे बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। इसके लिए हम पहले पानी को गर्म करेंगे और उसी में हम मैगी डाल देंगे। ये हमने दो पैकेट मैगी मंगाई है और इसको हम उबलने के लिए रख देंगे फ्रेंड्स। आप सभी लोग वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर देना फ्रेंड्स, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। देखिए मैगी हमारी उबल चुकी है और अब हम फ्राई पैन में डाल देंगे थोड़ा सा मक्खन। तो इस मैगी को हम तेल में ना बनाकर मक्खन में बनाएंगे फ्रेंड्स। मक्खन की मैगी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। शायद आपने इस तरह से मैगी अभी तक नहीं खाई होगी। तो देखिए ये हमारा मक्खन पूरी तरह से गर्म हो चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी, थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे, जिससे हमारी मैगी में कलर आएगा और स्वाद भी हमको अच्छा मिलेगा। मैगी में तो मसाला होता है, लेकिन अगर हम एक्स्ट्रा थोड़ा सा तेज़ मसाला खाना चाहते हैं तो हम एक्स्ट्रा भी डाल सकते हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा डाल रहे हैं, बहुत ज़्यादा हमने नहीं डाला है क्योंकि हमारा थोड़ा तीखा खाने का मन है, इसलिए हम इसको थोड़ा सा तीखा बनाएंगे। और देखिए ये मसाले हमारे पक चुके हैं। तो अब हमने टमाटर डाल दिया है, इसमें पीस के टमाटर हमने डाला है, यहाँ पे हमें कट करके नहीं लेना है। तो सारी हमने टमाटर की प्यूरी बना कर तैयार कर लिया है और अच्छे से इसको भून लेंगे। जब इसमें तेल छोड़ने लगेगा मसाला हमारा, ये टमाटर मसाला छोड़ने लगेगा, तभी हम इसमें मैगी डालेंगे। तो अभी हम इसमें डालेंगे नमक थोड़ा सा स्वादानुसार, क्योंकि नमक तो हमारी मैगी में रहता है। अगर आपको थोड़ा सा नमक और डालना है तो आप नमक थोड़ा सा और ऐड कर लीजिए। हमने नमक भी ऐड कर लिया है। और ये मैगी मसाला हमारा जो है, जो मैगी के अंदर निकलता है, वही मसाला हम ले रहे हैं। दो पैकेट मैगी थी हमारी, तो दो पैकेट मसाला भी हमारे पास था, तो दोनों पैकेट मसाले हमने डाल दिए हैं और इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। टमाटर मसाले और ये जो हमने हल्दी मिर्च डाली है, ये सब अच्छे से हमको भून लेना है। दो तीन मिनट में ये हमारे मसाले अच्छे से भून कर तैयार हो जाएंगे। आप देख रहे हैं हमने बिल्कुल स्लो गैस को रखा है, गैस का फ्लेम हमको तेज़ नहीं रखना है। और ये मसाला पकने के बाद हमने जो मैगी बॉईल करके रखी थी इसको हम इसी में डाल देंगे और अच्छे से चलाते जाएंगे फ्रेंड्स। चारों तरफ से हम इसको चला चला के भून लेंगे। ये मैगी बनाने का बिल्कुल नया तरीका है और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस तरह से मैगी आप बनाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी फ्रेंड्स। खाने में ये बिल्कुल मक्खन की तरह रहती है।
इसको हम पूरी तरह से चला लेंगे, अच्छे से भूनते जाएंगे और जब ये थोड़ा सा हमारा पकने लगेगा तो हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे दूध। हमें थोड़ा दूध भी लेना है, हमने आधा ग्लास दूध इसमें डाल दिया है। दूध से इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। जो हमने दूध डाला है ये हमारी मैगी को बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना देगा फ्रेंड्स। तो आपको बहुत ज़्यादा दूध नहीं लेना है, थोड़ा सा ही दूध डाल लेना है और अच्छे से इसको मिक्स करते हुए धीरे धीरे चलाना है। बहुत तेज़ी से आप मत चलाइएगा, नहीं तो आपकी सारी मैगी टूट जाएगी, बेकार हो जाएगी। तो देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और मैगी हमारी बनकर तैयार है। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली डिश होती है फ्रेंड्स। इसमें हम ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा मक्खन और मक्खन डाल के हम चारों तरफ फैला देंगे। इस मैगी में कच्चा मक्खन जब हम ऊपर से डालते हैं तो हमारी मैगी का स्वाद दो गुना बढ़ जाता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से अगर आप मैगी बनाकर खाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और आपको बार-बार मैगी खाने का मन करेगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।